मित्रों, अगर ये वीडियो पसंद आया है तो आपसे आग्रह है कि True Media चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और हां, सब्सक्राइब बटन के बराबर में जो घंटी का निशान है उसे अवश्य दबाएं ताकि लगातार आपको वीडियो मिलती रहे। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।
वैसे तो हर माह पूर्णिमा होती है, लेकिन शरद पूर्णिमा का महत्व कुछ अलग ही है। Hindu पुराणों के अनुसार माना जाता है कि शरद पूर्णिमा की रात को चांद पूरी 16 कलाओं से पूर्ण होता है। इस दिन चांदनी रात सबसे तेज प्रकाश वाली होती है। माना जाता है कि इस दिन चांद की किरण धरती पर अमृतवर्षा करती हैं। ये किरण सेहत के लिए काफी लाभदायक होती है। इस रात्रि में भ्रमण और चंद्र किरणों का शरीर पर पड़ना बहुत ही शुभ माना जाता है। इस पूर्णिमा को व्रत करने वाले इस दिन भी चंद्रमा का पूजन करके भोजन करते हैं। इस दिन शिव, पार्वती और कार्तिकेय की भी पूजा की जाती है। यही पूर्णिमा कार्तिक स्नान के साथ राधा दामोदर पूजन व्रत धारण करने का भी दिन है। श्रद्धालुओं की मान्यता है कि इस दिन खीर बनाकर चंद्रमा की रोशनी में लगभग 4 घंटे के लिए रखना चाहिए। इस रात चंद्रमा से निकलने वाली समस्त ऊर्जा उस खीर के भोग में समाहित हो जाती है। इसे प्रसाद रूप में लेने वाले व्यक्ति की दीर्घायु होती है। इस खीर के प्रसाद से रोग शोक दूर होते हैं, बीमारियों का नाश करने वाली है ये अमृत वाली खीर। रोगियों के लिए शरद पूर्णिमा की अमृत की खीर वरदान साबित होती है। स्वस्थ लोगों के लिए यह रात सेहत और संपत्ति देने वाली है, इसलिए शरद पूर्णिमा को अमृत वाली खीर खाने के बहुत फायदे होते हैं। इस खीर को खाने वाला व्यक्ति प्रसिद्धि को प्राप्त करता है।
मित्रों, अगर ये वीडियो पसंद आया है तो आपसे आग्रह है कि True Media चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और हां, सब्सक्राइब बटन के बराबर में जो घंटी का निशान है उसे अवश्य दबाएं ताकि लगातार आपको वीडियो मिलती रहे। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।